हेई GDS Family, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि दरपन Android application के अंदर बैक किस तरह से ओपन करते हैं, किस तरह से हम आर्टिकल रिसीव करते हैं, या कैश किस तरह से रिसीव होता है इसमें आज हमारी ब्रांच में 10 आर्टिकल रिसीव हुए हैं, आर्टिकल रिसीव करने से पहले हम नंबरिंग करेंगे आर्टिकल की और नंबरिंग करने के लिए हम फॉलो करेंगे डिलिवरी मैनिफेस्ट को ब्रांच पोस्ट आफिस में दो डिलिवरी मैनिफेस्ट देखने को मिलते हैं एक हम वापिस एकाउंट आफिस भेज देते हैं और दुसरा हम अपने रिकॉर्ड में रखते हैं सो मैंने यहाँ पर पहले सही नंबरिंग करके रखी है अपने आर्टिकल्स के उपर नंबरिंग करने से होगा क्या नंबरिंग अगर करते हैं न हम तो MD के लिए भी इजी रहता है वो आर्टिकल के उपर जो नंबर पढ़ा है उसको देखकर एकदम से सिगनेचर ले सकते हैं ऐसे काफ़ी ढूणना पढ़ता है और BPM को भी फिर एंट्री इसी सीरियल में करनी चाहिए कुल मिलाकर ऐसा है कि नंबरिंग करने से काम थोड़ा इजी हो जाता है MD के लिए भी और BPM के लिए भी वैल ये तो था नंबरिंग के लिए कि कैसे नंबरिंग करनी है एक और इंपोर्टन चीज है जैसे ही आप अपनी डाक रिसीव करो आपको अपने डिलिवरी मैनिफेस्ट पर अपनी बियो की डेट स्टेम्प लगानी है डिलिवरी मैनिफेस्ट के साथ साथ एक और स्लिप हमें रिसीव होती है जिसे हम बियो स्लिप कहते है इस slip पर हमारा closing balance लिखा हुआ आता है मेरा कल का closing balance था 13255 और जो मेरा पिछले कल का closing balance होगा वही मेरा आज opening balance रहेगा यहाँ एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो हमारे view का closing balance रहता है वो इस slip के साथ match होना चाहिए इसमें कोई difference नहीं रहना चाहिए अगर कोई difference आता है तो आपको अपने account office से इसे confirm करना होगा next इस slip के अंदर हमें देखने को मिलता है bag ID यह हमारी bag ID होती है और दूसरी है bio slip number bag ID हमारी L से start होती है और bio slip number B से start होगा इन दोनों की जरूरत पढ़ती है हमें bag open करने के लिए तो अब हम start करते हैं कि bag कैसे open होगा bag open करने के लिए mail operations में जाकर आपको ये सारे options दिखाई देंगे booking, delivery, bagging, delete, all data and payroll तो यहाँ पर आपको bagging वाले option को select कर देना है यहाँ पर भी आपको 4 option दिखाई देंगे bag open, bag close, bag dispatch and bag reports तो bag open करने के लिए हम bag open select करेंगे और यहाँ पर हमारे पास आता है enter the bag details, bag details में हमको bag number डालना है जो कि मैंने अभी आपको बताया था bag ID, bag ID जो हमारी है वही हमारा bag number है तो हम यहाँ पर bag number enter करेंगे LBE 2505643512 उसके बाद हम confirm पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर alert में दिखा रहे हैं virtual data not received please enter bioslip number and perform data entry अगर आपके पास भी ऐसा alert show हो तो सबसे पहले आपको bioslip number enter कर देनी है क्योंकि इस alert के according जो है data हमें virtually receive नहीं हुआ है आज तो हम simply bioslip number enter करेंगे बी-ओ-वन-एट-वन-जीरो जायद से मैंने यहाँ पर कुछ गलत डाल दिया है 24 नहीं लिखा था और लास्ट में मैंने वन भी नहीं लिखा है यह प्रभू then click on ok so next आपको यह सारे details देखने को मिलती है इसमें पहला option है हमारे पास article number का और नीचे red में जो लिखा है वो है four manual data entry please select article type तो हम जब भी articles manually receive करते हैं तो हमें article type select करना होगा हमारे पास यहां दो तरीके हैं article को add करने के पहला option तो है कि हम article number enter करें जैसे कि मैं ऐसी कर रही हूं आप ऐसी भी कर सकते हैं दूसरा option है हमारे पास scan करने का हम scan करके भी article को add कर सकते हैं तो आर्टिकल के ऊपर जो यह बार कोड लगा है इसको आपको scan कर लेना है scan करने के बाद आपके पास पूरा आर्टिकल नंबर शो हो जाएगा और second option पर आपको select an article type करना है यह article जो है speed post का है इसलिए मुझे speed post select करना है यहाँ पर speed post के लिए sp inland करके लिखा आएगा तो मैं इसे select कर दूँगी और उसके बाद simply add यह add हो गया है आप देखो नीचे देख सकते हैं यहाँ पर पूरा article नंबर आ गया है और इसको आप delete भी कर सकते हो और edit भी कर सकते हो बाद में उसके बाद next भी म मैं ऐसे ही receive करूँगी scan करके अब यह जो article है यह registered letter है तो रिजिस्टर लेटर के लिए इसमें letter लिखा होगा letter को select करना है और add करना है so one by one करके सारे article को आपको इसी तरह सी receive कर लेना है and done तो मैंने यहाँ पर सारे article receive कर लिए है एक बार इनकी में counting कर लेती हूँ one two three four five six seven eight nine ten सारे दस article मुझे receive हो चुके है next option में select product ID लिखा है अगर कुछ inventory भीजते हैं आपके account office से आपके branch office के लिए तो हमें यहाँ सी select करना होता है और next रहता है document name account office से branch office के लिए जो भी document भीजे जाते हैं अगर तो आपका data virtually भीजा गया है तो यहाँ पर automatic ही वो mention होते हैं आपको सिर्फ add करना होता है अदरवाइस आप manually भी कर सकते हैं next amount received आपके account office से अगर आपको cash भीजा जाता है तो यहाँ पर वो आपको receive करना होता है इसके लिए दूसरा option हमारे पास special remittance भी है वहां से भी कर सकते हैं सभी article को add करने के बाद अगर document है और amount भी है तो सब कुछ add करने के बाद हमें save पर click करना है click on save details has been added for the bag this तो सारे details जो है add हो चुकी है इस bag ID के अंदर यही से हमने अपना bag भी open कर लिया और अगर document है या cash है वो सारे चीजे हमें receive हो चुकी है तो यह last में एक और चीज है जो आर्टिकल आपको receive होता है उसमें back side में आपके account office की stamp होती है तो branch office में भी जो हमारी date stamp रहती है उसे हमें इन articles पर लगाना होता है चाहे registered speed post कोई भी है या ordinary है सभी पर हमें अपने bio की stamp लगानी पड़ती है तो सभी articles पर आप stamp लगाना ना भ कर सकते हैं कैसे cash receive करना कैसे documents receive करने हैं यह सारा मैंने clear कर दिया है अपनी और से तो फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहे जाए तो you can ask in comment section और अगर यह वीडियो पसंद आई है तो like करे comment करे और share भी करे सभी जीडिये स्ट आफके साथ and okay then bye ध्यान रखे अपना मिलते है नेक्स्ट वीडियो में